राजिस्थान आते हैं जब जब आला कमान को लगता है कि सब कुछ सेटल हो गया है तब तब नए सिरे से वहां बयान बाजिया शुरू हो जाती है अशोक गहलोत ग्रामीर खेलों के जरीए नए सिरे से संग्ठन और संग्ठन से भी ज़्यादा अपनी सरकार की चवी को मजबूत करने की कोशिच कर रहे हैं लेकिन आलम यह है कि करनल किरोडी बैसला के अस्तिव सर्जन कार्टम में चांदा पहुंचते हैं तो जूता उचाल दिया जाता है गूजनों का नेता कौन संग्ठन का नेता कौन का नेता कौन और सबसे बड़ा सवाल यह कि क्या अशोक गहलोत कॉंग्रेस अध्यक्ष बनने के साथ साथ कुछ महीनों तक मुक्यमंत्री भी बने रहेंगे क्योंकि राजदीब जी की तरह मेरे भी सूत्र हैं मैं भी कुछ एक्सलोसिय बताना चाहता हूं कि जो बात तै हुई है फिलहाल वो ये है कि वो कुछ महीनों तक दोनों पदों पर रहेंगे उसके बाद वो राजिस्थान में सत्ता का हस्तांतरन करेंगे और उसमें भी उनकी सुनी जाएगी तो कॉंग्रेस की एक तरफ रंडी मैं गरीब रिपोर्टर हूं उनकी पुष्टी मैं नहीं कर सकता मैं अपनी तरफ से बता सकता हूं जो थोड़ी बहुत खुर्चन हम लोगों को मिलती है उसमें यह है कि अशोग गहलोत सहाब का ये एक क्लैरिटी आ रही है कि अगर सोनिया गांदी नहीं तो दूसरी ता कि वो एक और यात्रा करना चाहेंगे यह हिंट्स आ रहे हैं कि एक और यात्रा अधियर साथ हो सकती है कुल मिला करके ये कहा जा सकता है कि राहूल गांदी एक वो ले रहे हैं स्टैंड तो गहलोत सहाब पे जो है ना बड़ा विकट समय आ गया पिछले करीब मैंने गि कनेक्टेड लोगों से भी जो उसके साथ ड्रॉइंग रूम में पहले वो बाहर ऐसे बयान कर रहे थे आजकल वो कटाक्ष करने लगे हैं कि कैसे उनकी सरकार एक रिबेलियन से बचके बच गई और किस तरह से वो काम निकाल गए ले गए अभी कल ही शायद हुआ है कि वो अरविंद केजरिवाल फॉर्मुला यह है कि वो पार्टी के मुख्या है आम आदनी पार्टी के और एक राज्य के मुख्यमंत्री भी है उनका कहना यह है कि अगर मैं हड जाता हूं तो मेरे पीछे से प्रोटोकॉल हर तरह का हड जाएगा और पार्टी का अध्यक्ष जो ह वो सांसर भी है और उनके साथ एक सेंस ओप प्रोटोकॉल चलता है क्योंकि वीजेपी के अध्यक्ष है कॉंग्रेस में विपक्ष में होने के कारण उनको प्रोटोकॉल नहीं पिल पाएगा और पूरे देश में, ब्रमण में, मीटिंग में तमाम चीज़ों में उनके लिए मुश्किलात आएगी तो ये अशोग गहलोट जी का फॉर्मूला है कि गहलोट जी चाहते हैं कि ऐसा उनके साथ एकस्प्स हो जाए तो क्या है कि गहलोट साहब का बेसिक इंडिकेशन ये है कि मैं काला पत्थर जो मुख्यमंत्री के घर के बाहर पढ़ा होगा उसको मुख्यमंत्री बना दूगा, सचन पाइलट को नहीं बनने दूगा और एक तरह से उनको ये सिगनल जो है जाने से पहले सोनिया गांधी जब अभी विदेश गई थी अभी लोट के आ गई ये मिल गया था कि आप राजिस्तान की चिंता छोड़ दीजे आप पार्टी की चिंता छोड़ दीजे उनको ये चीज़े बड़ी इंट्रेसिंग है सौरब की ये भी याद दिलाई गई कि आप ऐसे जनरल से आप ऐसे कॉंग्रेस के एक कार्व करता हैं जहां आपने किसी ना किसी पोस्ट पे रहते हुए उन्तीस देश के जो राज्य है उन्तीस-थीस हरे एक में कही न कहीं एक प्रभार निभाया है तो आप जानते हैं इस देश को उनको ये भी बताया गया कि इमर्जेंसी की बात की जो सबसे पहली रहलिया हुई थी इंद्रा गांदी जी के दौरा वो अशोग गहलोट जी ने जोधपुर पे करवाई थी उनको ये भी याद दिलाया गया कि जब राजीव गांदी अमेटी से चुनाव लणने गई थे तो वहाँ पे चुनाव का प्रभार भी अशोग गहलोट के पास था तो कुल मिला करके अशोग गहलोट की जो जामवान के तरह से हनवान जी को बताई गई थी कि भाई संकट मोचो किस ताइम तुम हो सकते हो क्योंकि फला फला क्वालिफिकेशन तुम में है लेकिन ये बहुत मुश्किल का सबब बन गया है अशोग गहलोट के लिए अशोग गहलोट इस समय डेस्परेट है और उतना ही यानि वो सत्तर से उपर के हैं और सचिन उनके मुकाबले यंग है मगर इस समय सचिन जो है वो धीर गमधीर हो गए है वो छुब बैठे हुए हैं क्योंकि उनको लगता है कि उनका नंबर आ सकता है और इस वज़े से क्या हो रहा है कि बहुत सारे लोगों का कहना है कि जो सचिन पाइलेट के पास अगर जाते है आजकल कोई भी शिकायट ले करके तो यही कहा जा रहा है भाई साब सितंबर गुजरदान दीजिए तो सितंबर गुजरदान दीजिए चुनाव की पक्रिया शुरू हो जाएगी 24 के करीब से तो कुल मिला करके मैं कहूंगा कि यह जो भारत जोडो यात्रा है रहुल गान्दी की इसका एक डाइरेक्ट फाल आउट या एक को रिलेटेड इवेंट जो होने वाला है वो कॉंग्रेस अध्यक्ष का होने वाला है और वो exercise जो है वो क्या कॉंग्रेस पे भारी पढ़ जाएगी एक राजिस्तान जैसे राजजबेदे की से दो राजज में इस समय कॉंग्रेस है 36 गार और राजिस्तान और वो कॉंग्रेस के लिए अगर भारी पढ़ गई अगर वहाँ इस तरह का विवाद हुआ कि सचिन को लेकर के अशोक गहलोत अड़ गए और अध्यक्ष उनको बनना है तो कॉंग्रेस के लिए बहुत ज़्यादा फजीता होने वाला है कहीं न कहीं ये जो कहेंगे कि एक तरह से कॉंग्रेस की पूरी यात्रा डिरेल हो सकती जबकि मैं कहूंगा मैंने पिछली बार भी कहा था कि अगर राहुल गांदी ये तै कर लें कि कॉंग्रेस से जुड़ो यात्रा होनी चाहिए थी ये और ये बनाद है उसका पूरा अजेंडा तो शायद ये 3500 किलोमेटर 1500 दिन कॉंग्रेस के लिए फाइदे का सबब हो सकते